कोरोना वाइरस के संक्रमन्ट से बजने के लिए देश भर में लॉकडाउन लगा हुआ है लेकिन इसके बावजूद लोग सडकों पर नजर आ रहे हैं ऐसे में इन दौर की कलेक्टर मनीश सिंग ने सक्ट कदम उठाने के निर्देश दिये हैं रविवार को कलेक्टर ने कहा कि आज और कल शेहर में संपूर्ण लॉकडाउन रहेगा आगे भी इसकी अवदी बढ़ाए जाएगे साथ ही कहा कि कुछ दिन सूखे अनाज और आलू प्यास से लोग काम चलाए हरी सबजियों के पीछे ना भागी हैं उनकी मीटिंग ले रहे हैं सभी तरह की पेशेंट्स का इसमें इलाज चले कुछ अस्पतालों को सर्दी खासी तकलीफ के लिए आइसुलेट कर देंगे हम लोग कोवीट के लिए प्रयास कर रहे हैं कुछ डेडिकेर अस्पताल दो तीन फिक्स होजाई जिसमें अस्पतालों को मैनेजमेंट मेन है नंबर टू जो हमारे एरिया से ज्यादा तर केसे आ रहे हैं जैसे रानीपुरा हो गया नयापुरा हो गया चंदननेगर खजराना हो गया यहां पर इनमेर हमलों को स्टेडिंग करानी है उसके टीम अभी रवाना कर रहे हैं आज पुरा स्टेडिंग करानी पड़े की जो दवाईयां देनी प्रोफलेक्सिस टीटमेंट होता है जिसमें की HCQS दवाई देते हैं क्लोरोकृन टाइप की रहती है वो दवाईयां बटवा रहे हैं 55 साल से उपर के लोगों के लिए और जिनको डाइबिटिक है या अलग अन्विवा जो करिंटाइन का है कई लोगों की यहां से कुरिंटाइन में ले जाना पड़ेगा उसके लिए हम लोग मेरिज गार्णा कुछ लेट टेक ओफ कर रहे हैं वाहां लगा और ताकि सुबह से लेके रात उनको खाने की विश्ता रहें और इसके बाद फिर शहर को टोटल सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है क्रिपया सवाहिम सवाहिम की संकटनों से हमें जरुत पड़ेगी मैं सबको जानता हूं मैं बुला लूंगा उन लोगो हम वेवस्ता लग से करा रहे हैं 15,000 बनवाने की अलग से हम लोगों को डिप्यूट कर रहे हैं जंता की बीस से लोग हारी ते परविशन लेंगे बाहर जाने का भी मना कर दीया पुलिस को और बच्चा जो भी बिच्चा जिस होस्टल में रह रहा है वे रहा है जो लेवर आई हुई है जिन ठेकेदार उने बुलाई है जिस ब्रॉजच्ट में लेवर रही है उस प्रजेक्ट के मालिक का या थेकदार की जिम्मदारी है एक लेबर के रुकने की और खाने की संपुर्ण विएसता करें ईसन्हेन जो भी परमिश्डि हुआ रहे है जो जहां है वह रहाँ आप दne 그것ि आए कि अपने स्वास के थान रखें आप लोग और प्लस बहुत जदा ना घूमें आप लोग जहां वश्क्तावी वहां घूमें क्योंकि कुछ दिन में नियंतर आ जाएगा यहां के लोग इतने का उप्रेटिव पुरा शहर चाहता है तो मेरी बात इस पुरा शहर कंप्ली अधर शहर शुरक्षित रहें लोग यह रोग ना फैले कहीं पर जहां आवी यह हम लोग नेंतर कर लेंगे उसके लिए व्यस्ता करेंगे सब्जियों में आलू-प्या से काम चला लें बहुत ज़्यादा हरी सब्जी रिस्की है बुलाना बहुत हातों में लग्टे है सब् अधर ज़्यादा हरी सब्जी के पीछे भागने का इस वक्त नहीं है कुछ दिन के बात है क्यावल 10-15 दिन की बात है ठीक से लोगों ने इसमें थोड़ा सेलिया हल्की पुल की तकलीफ भी सेली मैं भुपार से आ रहा हूं भुपार लाउटाएं तो मैं दाल उटी आओ द आज की वहस्ता पुरी रहेगी पर थोड़ा 15 दिन का समयम रखने 14 दिन का सिफिस पुरी समझ जाएगी है तो आपको बता दे कि 24 घंटे की पीतर मत्रे प्रदेश में कोरोना वाइरस का एक ही नया मरीज गौलियर में मिला है प्रदेश में अब इस विमारी के संक्रमें दर एक-एक मरीज की मौत हो चुकी है न्यूस डेस्क